Hello students, let us see exercise 2.3 question number 1। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1 को। Find the remainder when x cube plus 3x square plus 3x plus 1 is divided by x plus 1। पहला पार्ट है x प्लस 1। कह रहा है हमें रिमाइंडर फाइंड आउट करना है जब x cube plus three x square plus three x plus one को x प्लस वन से डिवाइड किया जाता है। तो देखिए आपको रिमाइंडर थ्योरम पढ़ाया गया है, तो रिमाइंडर थ्योरम का यूज करके हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो आइए इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। तो आप लिखेंगे let p of x equal to x cube plus three x square plus three x plus one, यानी डिवाइडेंड को हम पी ऑफ एक्स सपोज कर लेंगे, मान लेंगे, और x प्लस वन का जीरो फाइंड आउट करेंगे। तो देखिए since x plus one equal to zero, तो x इक्वल टू क्या आया, माइनस वन। तो आप लिखेंगे zero of x plus one is minus one. अब जहां जहां x है वहां पर हमको माइनस वन पुट कर देना है, तो x के स्थान पे माइनस वन रख देंगे। तो p of minus one equal to x cube है तो minus one whole cube plus three है थ्री इंटू एक्स स्क्वायर है तो माइनस वन का whole square plus three x है तो three into minus one plus one. अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। Minus one whole cube means minus one into minus one into minus one equal to क्या आएगा, माइनस वन। और ये देखिए माइनस वन का स्क्वायर करेंगे तो minus one into minus one plus one और थ्री वन जा थ्री, तो आ गया प्लस थ्री। और ये प्लस माइनस का इंटू माइनस थ्री वन जा थ्री माइनस थ्री और ये प्लस वन। तो देखिए प्लस थ्री माइनस थ्री कट गया, माइनस वन प्लस वन कट गया, क्या आया, जीरो आया। तो रिमाइंडर आपका आ गया जीरो। तो आप लिखेंगे so by remainder theorem zero is the remainder. Okay, यानी रिमाइंडर क्या आया, जीरो आई है। तो आइए नेक्स्ट पार्ट को सॉल्व करते हैं। नेक्स्ट पार्ट है x minus one by two. तो इसमें भी आप डिवाइडेंड को पी ऑफ एक्स सपोज कर लेंगे। आप लिखेंगे let p of x equal to x cube plus three x square plus three x plus one और x minus one by two का जीरो फाइंड आउट कर लेंगे। तो देखिए since x minus one by two equal to zero, तो माइनस वन बाई टू को राइट में भेजेंगे, साइन चेंज हो जाएगा, तो x इक्वल टू क्या आया, वन बाई टू। तो आप लिखेंगे zero of x minus one by two is one by two. अब जहां जहां x है वहां पर हम क्या रख देंगे, वन बाई टू रख देंगे। तो आप लिखेंगे p of one by two equal to, देखिए एक्स क्यूब है तो वन बाई टू का whole cube plus three x square है तो थ्री इंटू एक्स के स्थान पे वन बाई टू का whole square plus three x है तो plus three into one by two plus one है तो प्लस वन हम लिख लिए। अब देखिए वन बाई टू का होल क्यूब इक्वल टू क्या होगा, one by two into one by two into one by two, one one जा वन वन जा वन और टू टू जा फोर टू जा एट, तो आ गया one by eight plus Three into one by two का होल स्क्वायर, वन वन जा वन, टू टू जा फोर, वन बाई फोर आ गया, प्लस थ्री वन जा three, three by two plus one, तो आप लिख लेंगे वन बाई एट प्लस ये थ्री वन जा three, three by four plus three by two plus one. अब हम क्या करेंगे, देखिए सबका डिनोमिनेटर इक्वल नहीं है तो हम एलसीएम लेके डिनोमिनेटर इक्वल कर लेंगे। देखिए एट फोर टू और इसका डिनोमिनेटर है वन, सबका एलसीएम क्या आएगा एट, तो आप एट लिख लेंगे। अब सबका डिनोमिनेटर एट करना है तो देखिए एट वन जा एट, तो वन से ऊपर ही मल्टीप्लाई करेंगे, वन वन जा वन, प्लस है प्लस, ये फोर टू जा एट, फोर का टेबल टू बार पढ़ेंगे तब एट आएगा, तो थ्री टू जा सिक्स, यहाँ सिक्स लिख दिए प्लस, अब देखिए टू फोर जा एट, तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, प्लस ट्वेल्व प्लस, अब देखिए इसके नीचे वन है, वन एट जा एट, एट बार पढ़ेंगे तो ऊपर भी एट से मल्टीप्लाई करेंगे, एट वन जा एट, तो आ गया प्लस एट। ऐड कर लीजिए twelve eight twenty plus six twenty six, one twenty seven, तो आ गया ट्वेंटी सेवन बाई एट। ठीक है, ये ट्वेंटी सेवन बाई एट आपका रिमाइंडर है, तो आप लिखेंगे so by remainder theorem twenty seven by eight is remainder. आइए अब पार्ट थर्ड को सॉल्व करते हैं। देखिए थर्ड पार्ट है एक्स, डिवाइडेंड को आप पी ऑफ एक्स सपोज करेंगे, लिखेंगे let P of x equal to x cube plus three x square plus three x plus one, और एक्स का जीरो निकालेंगे, zero of x is zero. देखिए एक्स का जो जीरो निकलेगा जीरो, क्योंकि एक्स इक्वल टू जीरो होगा, तो आप लिखेंगे zero of x is zero. अब जहां जहां एक्स है वहां जीरो पुट कर देना है, तो P of zero equal to, देखिए एक्स क्यूब है तो zero cube plus three x square है तो थ्री इंटू एक्स का value zero, zero square plus three x है तो three into zero plus one. देखिए जीरो क्यूब करेंगे तो जीरो ही आएगा, प्लस अब जीरो से जीरो का स्क्वायर जीरो, जीरो से थ्री मल्टीप्लाएंगे जीरो कर आएगा, क्योंकि जीरो से किसी भी नंबर मल्टीप्लाई किया जाता है तो जीरो ही आता है, तो थ्री इंटू जीरो करेंगे तो जीरो आ जाएगा, प्लस ये थ्री इंटू जीरो जीरो और ये प्लस वन, तो बचा क्या वन, और ये वन आपका रिमाइंडर है, तो आप लिखेंगे so by remainder theorem one is the remainder. Okay, आइए अब पार्ट फोर्थ को देखते हैं। तो देखिए पार्ट फोर्थ है एक्स प्लस पाई, तो आप लिखेंगे डिवाइडेंड को पी ऑफ एक्स सपोज करेंगे, तो आप लिखेंगे let P of x equal to x cube plus three x square plus three x plus one. ठीक है, और एक्स प्लस पाई का जीरो निकालेंगे, x plus pi equal to zero, तो एक्स इक्वल टू क्या होगा माइनस पाई, तो आप लिखेंगे zero of x plus pi is minus pi. अब जहां जहां पाई है वहां पर जहां जहां एक्स है, सॉरी जहां जहां एक्स है वहां पर माइनस पाई पुट कर देना है, तो आप लिखेंगे P of minus pi equal to, तो आ जाएगा माइनस पाई, एक्स क्यूब है तो minus pi whole cube plus three x square है तो थ्री इंटू माइनस पाई का whole square plus three x है तो three into minus pi plus one. अब देखिए minus pi whole cube solve करेंगे तो क्या आएगा minus pi into minus pi into minus pi, तो आएगा माइनस पाई क्यूब।
प्लस अब देखिए माइनस पाई का होल स्क्वायर सॉल्व करेंगे तो माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा और थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा थ्री पाई स्क्वायर, तो आप लिख देंगे, ठीक है, तो थ्री इंटू माइनस पाई का स्क्वायर पाई स्क्वायर प्लस में हो जाएगा और ये प्लस माइनस का into minus minus three pi और ये प्लस वन प्लस वन। अब देखिए ये माइनस पाई क्यूब लिख लेंगे, प्लस है plus three into pi square equal to three pi square minus three pi plus one. अब ये आपका क्या है, रिमाइंडर है, तो आप लिखेंगे so by remainder theorem minus pi cube plus three pi square minus three pi plus one is the remainder. Okay, it's clear. अब आइए पार्ट फिफ्थ पर चलते हैं। तो देखिए पार्ट फिफ्थ है फाइव प्लस टू एक्स, ठीक है ना। तो आप डिवाइडेंट को जो है पी ऑफ एक्स सपोज करेंगे तो आप लिखेंगे let P of x equal to x cube plus three x square plus three x plus one, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है, ठीक है। इसको हमने पी ऑफ एक्स मान लिया। अब हम फाइव प्लस टू एक्स का जीरो फाइंड आउट करेंगे तो लिखेंगे since five plus two x equal to zero, तो टू एक्स इक्वल टू क्या होगा, प्लस फाइव राइट में जाएगा माइनस फाइव हो जाएगा और टू मल्टीप्लाई में है इधर भेजेंगे राइट साइड में तो डिवाइड में जाएगा, तो x equal to minus five minus five by two, तो एक्स का वैल्यू आ गया माइनस फाइव बाई टू। तो आप लिखेंगे zero of five plus two x is minus five by two. अब जहां जहां एक्स है वहां पर हमको क्या रखना है, माइनस फाइव बाई टू। तो पी ऑफ एक्स है हम लिख देंगे P of minus five by two equal to x cube है तो माइनस फाइव बाई टू का whole cube plus three x square है तो three into minus five by two का whole square plus three x है तो plus three into minus five by two plus one. Okay, अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखिए माइनस फाइव बाई टू का होल क्यूब सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, minus five into minus five into minus five, five five जा ट्वेंटी फाइव, फाइव जा वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव और माइनस में आएगा तो minus one twenty five divide by two, two जा फोर, टू जा eight, divide by eight plus अब आ गया थ्री है तो three into minus five by two का होल स्क्वायर सॉल्व करिए, minus five into minus five, five five जा ट्वेंटी फाइव प्लस ट्वेंटी फाइव और टू टू जा फोर, तो आ गया ट्वेंटी फाइव बाई फोर और ये प्लस माइनस का इंटू माइनस थ्री फाइव जा fifteen, fifteen by two plus one. तो आप लिख लेंगे minus one hundred twenty five divide by eight लिख लेंगे प्लस ट्वेंटी फाइव थ्री जा seventy five, seventy five by four और ये माइनस है माइनस फिफ्टीन बाई टू और ये प्लस वन है तो प्लस वन। अब देखिए सबका डिनोमिनेटर इक्वल नहीं है तो हम क्या निकालेंगे, एलसीएम। एट फोर टू और इसका डिनोमिनेटर है वन, सबका एलसीएम निकालेंगे क्या आएगा एट, तो आप लिख देंगे एट। अब देखिए एट वन जा एट तो minus one hundred twenty five one जा माइनस वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, तो आप लिख देंगे प्लस है प्लस। अब फोर का टेबल पढ़िए एट आ जाए, फोर टू जा एट तो सेवेंटी फाइव टू जा वन हंड्रेड फिफ्टी, माइनस है माइनस। अब टू का टेबल पढ़िए एट आए तो टू का टेबल फोर बार पढ़ेंगे तब एट आएगा, तो फिफ्टीन में हमको फोर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी, माइनस सिक्सटी आ गया प्लस। अब इसके इसका डिनोमिनेटर है वन, वन एट जा एट तो एट वन जा एट, एट आ गया। अब प्लस प्लस को हम ऐड कर लेंगे और माइनस माइनस को ऐड कर लेंगे, तो minus one twenty five minus sixty equal to minus one hundred eighty five, अब plus one hundred fifty plus eight one hundred fifty eight. अब माइनस वन हंड्रेड एट्टी फाइव में से वन हंड्रेड फिफ्टी एट माइनस कर देंगे, निकाल देंगे तो आएगा minus twenty seven by eight और ये आपका रिमाइंडर है। तो आप लिखेंगे so by remainder theorem minus twenty seven by eight is the remainder. Okay, it's clear.